जो जाएगा सब्कोर्ट ट्रिक आपको तभी याद रहेगा जब आप उस विज्ट करते रहेंगे हर चीज करते रहेंगे आप यह कोड़ा हो कि आप पांस मिनट शे मिनट दे दीजिए ऐसा कुछ भी नहीं आप अपने सोचने का जो पढ़ने का तरीका या कुछ भी ठिंकिं सेयर करूंगा जो जितने पास हुए हैं या जितने टॉपर रहते हैं और अपना एक्प्रियंस भी सेयर करूंगा कि कोई भी मैट कोशन आपका गलत नहों यह नौदे पीड़ाले प्लस सैनिक स्कूल दोनों के लिए क्लास नाइन क्लास सिक्स के लिए पांचो पॉइंट को आप अच्छे से देख लिजिए इस वीडियो में तब जाकर के आप अराम से मतलब जहां पर एक्जाम सेंटर है वहां पर जाकर करके पेपर में एक भी कोश्चन गलत नहीं कर सकते हैं तो इस वीडियो के इंड़े तक जरूर देखिएगा और पांचो पॉइंट को धिहान इसका नहीं किया जाता है और इसे अच्छे समझा जाता है कि कैसे सॉ में याद कर तो समझे की आप कभी लोगों को आपका गलत हो गया और वे तो चॉलूचन को लिए कैसे वह मंसर मिसां को नख्य और को तो मैं आप सभी को tips बता रहा हूं इस वीडियो को देखके रहिएगा तब जा करके tips को आजमाईएगा सबसे पहले आप Google Chrome पर जाने के बाद Google लेंस का एक option रहता है उस लेंस पर जाने के बाद आपको जो कोशन को डाउट रहता है उस डाउट को गूगल लेंस से टॉच करे तो वहां से जो कोशन हैगा उसको कॉपी कर लीजिएगा अराम से उसको कॉपी करके ऐसे कुछ देखते रहे साइड में ऐसे कॉपी करके फिर से गूगल में जा करके वैसे पेस्ट कर देंगे तो उसी कोशन का solution और जितना कुछ रहेगा सब कुछ बता दिया जाएगा तो ऐसे आप अराम से कर सकते हैं और कोई बीकांफिजन मतलब जीतना भी कंफिजन आपको लगता है कि मुझे मुझे एरिया मतलब एरिया वाले कोशन में कंफिजन है परसेंटेज में या प्रोफिट लोस्ट में तो अच्छा अगर आप खरीदना चाहते हो तो नीचे दिये और इस बूख का खास बात यह है कि अगर आप इस बुक को अच्छे सौल कर लेते हो और कि इतना इमंदाड़ी से स्ल्व करते हो कि आप सलूशन से पहले नहीं देखते हो युक को सॉल्व करने के आख से लीचिशन के बाद से देखते हो यकीन मानगर जो आपका सालक्षे का जो परस्थेज पचास परसेंट अबढ़ करके पंचानवे परसंट हो सकता है आपको बस इस बुक को खरी लेना हो जितना जितना हो से के रहा हुप रहते रहना है इस बु मैंने बता दिया होगा आपको यह इसा डल गता होगा हमतलब को अच्छे करके आए यह करके मत वैसे करकर वैसे करचिये को सब्सक्राइब linu करने कि यहां हमगा है सही होता जाएगा और आपको याद भी हो जाएगा और कुछ में आ जाएगा कि इस मिलगद के कहां होता है जो जो फागला आपको याद है इस हमें पांडेन् Carla टाइम में तो हमको कमेंट करेंगे तो कमillah में थोड़ा से पड़ेगा आपको लगेगा कि हाँ इस में मतलब चाहिए इसके जगह यह भर दीजिए इसके जगह यह भर दीजिए और तरीका अलग रहता है और कई तरीके से ऐसे रहता है नेक्स पॉइंट देख ते नेक्स फॉइट क्या है हम लोग का कुईस्चन मतलब मैठ के कुईस्चन सॉल्व करने के स्ट्रेटी मतलब मैठ के कोईछन कैसे कर सकते हैं एक डम आसानी से और कोई भी गलती नहों तो मैं बता रहा हूं कि जैसे की माली जे कोई बीए कोश्चन है जो आपको लगता है कि मैं तो यह solve कर सकता हूं एक्विएशन वाला है तो आप solve कर सकते हैं कोई ऐसा कोश्चन आ गया है जो आपको लगता है कि एकदम hard है मैं नहीं solve कर पाऊंगा तो तो में जैसे मेरे पिछले वीडियो में बहुत बता चुका मतलब अध तरीके सा समझेगा तब जाकर के उसके अगले लाइन पर बढ़िए एक बार पूटल कोशन पढ़ने के बार फिर से आधा पढ़िएगा जितना पूछ रहा है उसके बाद से सिर्स नेश्ट तब आपको कोशन में मतलब को समझ में आ जाएगा तब आप आराम से सॉल्व कर सक अब यह नहीं को रहा हूं कि आप एक कोशन पर पांस मिनट शे मिनट दे दिजिए ऐसा कुछ भी नहीं आप अपने सोचने का जो पढ़ने का तरीका या कुछ भी ठीकिंग करने का जो तरीका है उसको ज्यादा तेज कि यहां इस तरह इतना इस तरह मतलब जल्दी अली हर कर दीजिए तब जाख़र के हो जाएगा क्योंकि एक बार में दे रहे हैं फिर से फेल हो जाएंगे तो फिर से इसा कुछ भी नहीं होगा और कभी भी कोशन के स्वाल करते समय घड़ पे हैं तो कभी कल्कुलेटर के यूज मत किजे गए कभी वहां पर जाएंगे आप का य तो आप तो आप तुरंत कर सकते हैं तो थोड़ा सभी फर्क नहीं पड़ेगा कि यह नहीं रहना चाहिए चैनल प्वाइंट अप्शन तो मतलब जैसे कि मैं आपसं के बारे में कुछ बता दे रहा हूं वहाँ पर आपसं ऐसे कि अड़ा करेंगा कोई भी कोशन को मतलब एक मतलब एक सब्लिक के लाख जाब सब्याइव होना चाहिए इसी टाइप के पॉस्टन आपने चेज को आपजी चीज पर सिरण लाइक किजिएगा तब आपका ये कोशन सही होता जाएगा माली जिए कि आपको एक कोश्चन दिया गया उसको तीन तरीके से मेठर से मिल जा रहा है तो आपको कंफ्यूजन हो जाएगा कि दोनों में से कौन सा होगा तो मैं यही कहूंगा जो आप मतलब जिस फार्मूला पर आपने ज्यादा कोश्चन सॉल्व किया है आपको लगता है कि यह 100% सही है और जिए जो आपसन आया है उससे भी चेक कर सकते हैं जो को सब्सक्राइब करने के लिए मतलब जो इसकूल में पढ़ते हैं उसको कट करके बहुत कम नमबर देगा भले ही आप सही उत्तर लाएं होंगे तो सही है लेकिन वहां पर जो रहता है उसको आप एकड़म अच्छे से सॉल्व किजिएगा जैसे कि सौट को ट्रिक का मतलब य कुछ फ्री बना दिये जता है कि इसको यहां पर यहां पर यह वह देंगे तो यह हो जैगा सब्वेस्ट को आको तभी याद रहेगा जब आप उस वह बार बार यूज करते रहेंगे हर चीजी लोग करते रहेगे और ऐसा भी हो सकता है कि आपने कई दिनों से आपकर इस मत आप मतलब कोई भी confusion में मत रहिएगा तब तक के लिए इन दोनों में से कोई एक वीडियो देखिए बेश्ट अपलक एक्जाम के लिए क्योंकि एक्जाम आप सभी के सबसे करीब आ चुका है झाल